Hello students, my name is Geetanjali Andheriya, welcome to Step Up Academy. dukh ka adhikaar आपने पाठ पढ़ा और बड़ा ही भावनाओं को एकदम निचोड़ने वाला, बिल्कुल भावनात्मक पाठ था जो कि दिल को छू गया। क्या दुख का अधिकार केवल अमीरों के लिए है? क्या दुख का अधिकार उन लोगों के लिए नहीं है जिनके लिए दुख व्यक्त करने का समय नहीं है या उनको वो आर्थिक व्यवस्था ही नहीं है? तो पाठ आपने पढ़ा था, आपको समझ में आया था कि एक बच्चा जो की मृत्यु हो जाती है, फिर बूढ़ी माँ खरबूजे बेचने आती है, बिल्कुल आपको याद आ गया होगा। लेकिन मैं चाह रही थी कि उस पाठ को आप कोने-कोने तक छू लो। कुछ ऐसे भी शब्द होते हैं, कुछ ऐसे भी प्रश्न होते हैं या बातें होती हैं जहाँ हमारा ध्यान नहीं जाता या कहीं ना कहीं हम भूल जाते हैं। तो आपका ध्यान आकर्षित करने के लिए या फिर ध्यान पाठ पर बनाए रखने के लिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पाठ एक, दुख का अधिकार का बहुविकल्पीय प्रश्न। तो बहुविकल्पीय प्रश्न में पहला प्रश्न है, खरबूजे बेचने वाली से कोई खरबूजे क्यों नहीं ले रहा था? उसके खरबूजे अच्छे नहीं थे, उसके रेट बहुत अधिक थे, उसके पुत्र की मृत्यु हो गई थी जिसके कारण उसके घर में अभी सूतक था, या इनमें से कोई नहीं। तो चूंकि गांव का माहौल है, बाजार में सभी लोग उससे खरबूजे नहीं खरीद रहे, लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं कि घर में सूतक है, अपने धर्म का तो नहीं तो कम से कम दूसरों के धर्म का ही ख्याल किया होता। तो उसके पुत्र की मृत्यु हो गई थी, घर में सूतक था, इसलिए कोई भी खरबूजा नहीं ले रहा था। अगला है भगवाना, जो कि उस बुढ़िया का जो बेटा था। भगवान अपने परिवार का निर्वाह कैसे करता था? सब्जी तरकारी बेचकर, परचून की दुकान से मजदूरी करके या फेरी लगाकर कपड़ा बेचने से। तो वो उसके जो कछियारा था, सब्जी तरकारी वो लगाता था, वहाँ से सब्जी तरकारी बेचकर अपना घर चलाता था। लड़के की मृत्यु के दिन ही बुढ़िया खरबूजे बेचने क्यों चल दी? उसके घर में खाने को कुछ भी नहीं था, उसके पोता पोती भूख से बिलबिला रहे थे, उसकी बहू बुखार से तप रही थी, उपयुक्त सभी कथन। तो ये सब कुछ उसके साथ घटित हो रहा था, इसलिए उपयुक्त सभी कथन। कुछ भी घर में खाने को नहीं था, बहू बुखार से तड़प रही थी और बच्चे भूख से बिलबिला रहे थे। ये तीनों कारण थे जिसके कारण वो जिस दिन पुत्र की मृत्यु हुई उसी दिन खरबूजे बेचने वाली को या उसकी माँ को खरबूजा बेचने आना पड़ा। लड़के को बचाने के लिए बुढ़िया ने क्या किया? वह चिकित्सक को बुलाकर लाई, उसने स्वयं भी देशी दवा खाने को दी, वह झाड़ फूंक करने वाले ओझा को बुलाकर लाई या इनमें से कोई नहीं। तो वो झाड़ फूंक करने वाले ओझा को बुलाकर लाई थी, जो चिकित्सक के पास नहीं गई थी। अगला प्रश्न है, बुढ़िया खरबूजे कहाँ रखकर बेचती थी? दुकान पर, फुटपाथ पर, रेहड़ी पर या सिर पर रखकर। तो चूंकि गरीब थी, कोई उसकी दुकान नहीं थी, वो तो फुटपाथ पर ही अपने खरबूजे रखकर बेचा करती थी। लेखक ने अपनी तुलना किससे की है? जल बिन मछली, नृत्य बिन बिजली, कटी पतंग या कटे हुए वृक्ष से। तो लेखक ने अपनी तुलना की है कटी पतंग से।
मनुष्य के जीवन में पोशाक का क्या महत्व है? तो पोशाक जो कि कपड़े आप पहनते हैं, आपकी ड्रेस, पोशाक मनुष्य के सामाजिक स्तर को दर्शाती है, मतलब समाज में क्या ओहदा है ये बताती है। पोशाक के द्वारा मनुष्य अपने तथा अन्य मनुष्यों में भेद करता है। खास परिस्थितियों में पोशाक हमें नीचे झुकने से रोकती है। ये उपयुक्त सभी कथन। तो पोशाक का महत्व है उपयुक्त सभी कथन, क्योंकि वो समाज में स्तर ओहदा भी दर्शाती है, अपनों से दूसरों को भिन्न भी करती है। कई बार लोगों को मदद, लोगों की मदद के लिए हमें झुकने नहीं देती, वो हमारे आड़े आ जाती है। दुख का अधिकार कहानी में लेखक क्या बता, बताना चाहता है? दुख व्यक्त करने का अधिकार अमीरों को ही होता है। दूसरा, गरीब आदमी को दुख की अनुभूति कम होती है, गरीब आदमी को दुख व्यक्त करने का अधिकार नहीं है, दुख की अनुभूति सभी को समान रूप से होती है। तो यहाँ पर बताना चाह रहा है लेखक कि दुख की अनुभूति सभी को समान रूप से होती, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, दोनों को ही दुख व्यक्त करने का अधिकार होना चाहिए। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी कृति यशपाल की नहीं है? देशद्रोही, भाषा और समाज, ज्ञानदान, मेरी तेरी उसकी बात। तो यहाँ पर भाषा और समाज जो कृति है वो यशपाल जी की नहीं है। यशपाल का जन्म कब और कहाँ हुआ? 1903 में फिरोजपुर छावनी में, 1913 में अंबाला छावनी में, 1903 में कानपुर में या 1905 में बरेली में। तो 1903 में फिरोजपुर छावनी में उनका जन्म हुआ था। अगला है, मनुष्य की पोशाकें क्या कार्य करती हैं? उनको प्रतिष्ठित बनाती हैं, उनको विभिन्न श्रेणियों में बांट देती हैं, भेदभाव को कम करती हैं या भाईचारे को बढ़ाती हैं। तो जो मनुष्य की पोशाकें हैं उनको विभिन्न श्रेणियों में बांट देती हैं। बिल्कुल, हम कहीं जाते हैं, हमारे पहनने का कुछ अलग ही तरीका होता है, कपड़े कहीं और होते हैं, किस, किसी फंक्शन में गए तो कुछ और, आप अपने ऑफिस में जॉब के लिए जाते हैं, ऑफिस में गए कुछ, कुछ और। समय समय पर आपकी पोशाकें बदलती रहती हैं। तो हर एक स्थान के लिए पोशाक हर श्रेणियों में आपको अलग-अलग बांटती है। हमारे बंद दरवाज़ों को कौन खोलता है? दरवान, हमारी आवश्यकताएं, हमारी पोशाक या हमारी आर्थिक स्थिति। तो हमारी पोशाक बंद दरवाज़ों को खोलती है। कई बार आपकी पोशाक में इतनी अहमियत या फिर <clears throat> आपका इतना आकर्षण होता है उसमें कि बंद दरवाजे खोल देती है। लोग कई तरक्की के रास्ते भी पोशाकें खोल देती हैं। पोशाक हमारे लिए बंधन कब बन जाती है? जब हम अपने निचली श्रेणियों की अनुभूति को समझना चाहते हैं, जब हम दूसरों से आगे बढ़ना चाहते हैं, जब हम किसी समारोह में जाते हैं या जब हम विद्यालय में पढ़ने जाते हैं। तो जब हम किसी निचली श्रेणी की अनुभूति करना चाहते हैं, किसी निचली श्रेणी के लोगों का मदद करना चाहते हैं, उनके जैसा सोचना या उनको समझना चाहते हैं, उस समय पोशाक अड़चन बन जाती है। पोशाक की तुलना किससे की गई है? धन से, अहंकार से, कटी पतंग से या बंद दरवाजे से? तो कटी पतंग से की गई है पोशाक की तुलना।
अगला है, निम्न में से कौन सा शब्द, कौन सा शब्द वायु का पर्यायवाची नहीं है? तो कौन सा नहीं है? पवन, समीर, पावन या हवा। तो यहाँ पर हवा, समीर, पवन तीनों ही हवा वायु के पर्यायवाची हैं, पर कौन सा शब्द नहीं है? तो पावन नहीं है, ये पवित्र होता है, पावन, पवित्र। और यहाँ पर बहुविकल्पी प्रश्न समाप्त होते हैं। अब मैं कह सकती हूँ कि आपका दुख का अधिकार का जो पाठ है वो पूर्णतः समाप्त हुआ। आपने पाठ पढ़ा, अभ्यास पढ़े और आज बहुविकल्पीय प्रश्न से आप हर एक वो प्रश्न देख पाए, पाठ के छोटे-छोटे जगह से प्रश्न आप उठा पाए, देख पाए, छोटी-छोटी बातों को जान पाए, क्योंकि जब हम पाठ पढ़ते हैं तो हमारे हर एक प्रश्न का उत्तर हमको आना चाहिए। तो ऐसे ही हर एक पाठ की तैयारी होगी। कैसे होगी, हमारे साथ बने रहिएगा। धीरे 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 आपकी तैयारी होती जाएगी। जुड़े रहिएगा, सुनते रहिएगा, देखते रहिएगा और पढ़ते रहिएगा, क्योंकि हर पाठ ऐसे ही तैयार किया जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पाठ के साथ। Thank you so much.